All right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एनालिसिस और इम्पोर्टेंट चीज़ यही रहती है कि हम जो भी डिस्कशन करते हैं उसके नोट्स आपको शेयर करते हैं। जैसा हमने बोला था प्रीवियस डे के नोट्स ऑलरेडी हम पब्लिक कर चुके हैं 15, 16, 17 के, 18 के भी। तो आज हम डिस्कस कर लेते हैं 20 फरवरी का द हिंदू एनालिसिस। बहुत सारी चीज़ें जानने को हैं। आज हम जानेंगे United Nation Human Right Council के बारे में, एवियन बोटुलिज्म ये क्या था, जनरली इससे बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड की डेथ हुई। सांभर लेक आज न्यूज़ में आया है, सांभर लेक को जानेंगे। नासा का मार्स परसिवेरेंस रोवर ये क्या है, इसके बारे में डिटेल में जानेंगे और बहुत सारी चीज़ें आज के न्यूज़ डिस्कशन में हम डिटेल में देखने वाले हैं। But without moving further Telegram app download करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ पर हमने फ्री में 15 16 जिसको डेमो वर्जन देखना है तो यहाँ पर ऑलरेडी हम यहाँ पर शेयर कर चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। बट आप पी आर पब्लिकेशन के पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत सिंपल है पेड कोर्सेज को ज्वाइन करना। ईयरली प्लान है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें पूरे एक साल तक यानी कि फरवरी 2022 तक आपको नोट्स मिलते रहेंगे और उससे पहले मई 2020 से भी मिलेंगे। Date wise current affair the Hindu के नोट्स मिलते हैं, N C E R T six twelve chapter wise notes, phone guidance मिलती है, आंसर राइटिंग डेली करवाई जाती है और सबसे बड़ी है फ़ोन गाइडेंस, हमें कभी भी आप कॉल कर सकते हैं। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर गूगल पे या फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर हमें व्हाट्सएप करनी है और उसके बाद हम आपके अपने तीन प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे जहां पर सभी मटेरियल आप एक साथ एक्सेस कर पाएंगे। जैसे ग्रुप में ऐड होने के बाद private study material, paid group discussion और private current notes. Private current notes में डेली के बेसिस पर आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में नोट्स मिल जाते हैं। पेड ग्रुप डिस्कशन में डेली के बेसिस पर आप आंसर राइटिंग कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल में डेली के बेसिस पर आपको नोट्स मिल जाते हैं पीडीएफ फॉर्म में। तो स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। नाउ सबसे पहले न्यूज़ आती है जून में। जून में एक क्लैश हुआ था इंडिया और चाइना का स्टैंड ऑफ जो चल रहा था, उसमें भारतीय 20 जवान तो शहीद हुए थे। भारत ने उसी समय हमें स्टेटमेंट दे दिया था कि भारत के 20 जवान शहीद हुए थे। सिंस 1967 के बाद ये पहला वायलेंस देखने को मिला जहां पर शहीद हुए हमारे जवान। वहीं चाइना ने उस समय तो जानकारी हमें नहीं दी थी, बट चाइना ने अभी ये बोला पीपल लिबरेशन आर्मी, जो चाइना की आर्मी है वो पीएलए आर्मी कहलाती है, पीपल लिबरेशन आर्मी। उन्होंने ये बोला कि हमारे चार जवान मारे गए थे। कहाँ पर? गलवान वैली में, ऐसा चाइना की रिपोर्ट आई थी। हालांकि अभी का प्रेजेंट, ये तो बात है जून की, अभी का प्रेजेंट जो स्टेटस है वो क्या है कि डिसएंगेजमेंट की प्रोसेस चालू है। यहाँ पर बड़े-बड़े टैंक्स हटाए जा रहे हैं, मिसाइल्स हटाई जा रही हैं। अब धीरे-धीरे हम क्या कर रहे हैं, जो पेंगोंग सो लेक के साउथ में वो भारत बढ़ रही है और नॉर्थ को चाइना बढ़ रही है। तो ये एक अच्छी बात है, डिसएंगेजमेंट प्रोसेस शुरू हो चुकी है यहाँ की। इससे हमें क्या जानना है पेंगोंग सो लेक के बारे में। और नीचे बहुत सारे ऐसे आर्टिकल भी पब्लिश हुए हैं जो नाथुला से हैं और दूसरे से हैं, वो भी मैं आपको शो करता हूं, फिर एक साथ नोट्स को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक पेज है एट्थ या नाइन्थ पेज है उसमें भी एक जो न्यूज़ आई है, army rescue 447 tourist from Nathula. अब यहाँ पर हुआ क्या, रेस्क्यू किससे किया, बहुत सिंपल है, बहुत सारे लोग टूरिस्ट विजिट करने जाते हैं, आप सबको पता है। आर्मी रेस-, आर्मी ने रेस्क्यू किया 447 tourist caught in sub zero temperature following a snow storm at Nathula on the Indian China border in Sikkim on Thursday, official said on Friday. Okay, तो नाथुला, यहाँ से हम पढ़ेंगे नाथुला, वहाँ से पढ़ेंगे पेंगोंग सो लेक, और बस इतना ही, ये दो न्यूज़ को एक साथ नोट्स के फॉर्म में कर लेते हैं। नाउ 20 फरवरी के नोट्स, सबसे पहला है UPSC general studies paper 2, India और चाइना के बीच में हुआ था, तो एलएसी जानना जरूरी है, बट उससे भी पहले हम कुछ पास के बारे में जानेंगे। नाकुला पास, नाकुला जो पास है वो कौन से राज्य में पड़ता है? सिक्किम राज्य में। कहाँ पर पड़ता है ये? मुंगथांग और छो लमाओ जो रिवर टीस्टा के आगे पड़ता है, ये पास है। दूसरे सिक्किम में कौन-कौन से पास हैं जो आज के न्यूज़पेपर में मेंशन है? आप सबको पता है नाथुला पास मेंशन था आज का, जहाँ से टूरिस्ट को रेस्क्यू किया गया। तो अगर आपसे पूछा जाए नाकुला पास ना, ये पहला हो गया, ठीक है, नाथुला पास दूसरा, ये अलग-अलग हैं दो पास, और जलेपला पास ये कौन से राज्य में है, ये सबसे पूछा, पहले पूछा जाता है। UPSC में आपसे ये मैच the following में पूछा जा सकता है, तो आंसर हो जाएगा सिक्किम में। ओके, पेंगोंग सो लेक, पेंगोंग सो लेक कहाँ पर है? लद्दाख में है, और ये एक सॉल्ट वाटर लेक है, टेथिस जियोसिंक्लाइन से बना हुआ है, 90 किलोमीटर का है, आ, पूरा 135 किलोमीटर का है, 45 किलोमीटर भारत के कंट्रोल में है, 90 किलोमीटर चाइना के कंट्रोल में है। ओके, एलएसी कब बनी थी? 1957 में चाइना ने जब अक्साई चीन रीजन को कंट्रोल कर लिया था। उसके बाद क्या होता है कि फर्दर, अ, 1962 में वॉर हो जाता है, और जहाँ तक मिलिट्री हेडलाइन, भारत की मिलिट्री और चाइना की पीएलए जाती है, वहीं पर एलएसी बन जाती है। इसको सॉल्व करने के लिए बहुत सारे, अ, मेजर्स भी लिए गए। 1988 में तो मैं कहूँगा खुद प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी जी गए चाइना की, ऐसे, अ, जो इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ या डिस्प्यूट ना हो। और धीरे धीरे 1993, 1996 ये भी सारी चीज़ें देखने को हमें मिली थी। ओके, नाउ फर्स्ट पेज में एक और न्यूज़ है, ये है the shadow of NASA Perseverance rover is seen on the surface of Mars as it lands on the planet. With this, NASA is set to become the first space agency to fly a drone in the atmosphere of another planet. Similar news हमें देखने को मिलती है वर्ल्ड वाले पेज में, उसको और इसको एक साथ नोट्स के फॉर्म में करते हैं। तो ये चीज़ याद रखना, नासा का जो परसिवरेंस रोवर है वो हमें देखने को मिला मार्स की सरफेस में, और ये इसके साथ साथ नासा पहली, अ, फर्स्ट स्पेस एजेंसी बन चुकी है जिसने to fly a drone in the atmosphere of another planet. Okay, और हमेशा हम कहते रहते हैं यार, हर फील्ड में चाहे किसी के भी सीईओ हैं, गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई, चाहे किसी के भी हो, वहाँ पर भारत का जो पर्सन है वो हमेशा आता रहता है। तो यहाँ पर भी प्राउड वाली बात है, Indian American behind NASA rover Mars landing. क्या नाम है इन साइंटिस्ट का? इनका नाम है स्वाति मोहन, ठीक है। इन्होंने ही सबसे पहले बताया, सबसे पहले बताया कि क्या mister Mohan was also, Miss Mohan was also the first to confirm that the rover had successfully touched down on the Martian surface after the surviving a particularly tricky plunge through the atmosphere of the red planet. Okay, now सबसे पहले ये प्राउड की बात है, बट यहाँ से हमें क्या जानना है नासा मार्च 2020 का परसिवरेंस रोवर के बारे में, ये क्या है और ये कैसे काम करता है, इसने क्या कलेक्ट किया। Now NASA Mars 2020 Perseverance rover issue क्या है? नासा मार्स का परसिवरेंस रोवर ने टच किया मार्शियन सरफेस को, ठीक है, ऐसा मिस स्वाति मोहन ने भी कंफर्म करके दिया। अच्छी बात है। मार्स में पहले से ही बहुत सारे मिशन चलते आए थे, मैं सभी मिशन के बारे में तो नहीं बताऊंगा, बट कुछ कुछ मिशन को एक रैंडम, अ, ईयर के बेसिस पर आपको बताता हूँ। नाइनटीन सिक्सटीज़ में ये पहला वो दौर था, पहली जनरेशन थी जब मार्स में कोई एक मिशन भेजने की बात की जा रही थी। वाइकिंग मिशन था जिसका नाम, और यहाँ पर मार्शियन सॉइल को पता लगाने की बात की गई, पर उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया, कोई कंक्लूजन नहीं निकल पाया। फिर इसके बीच में भी बहुत सारे हुए यार, 1984 में भी, ठीक है, बहुत सारे ऐसे मिशन मार्स में मार्स की सॉइल के बारे में, एटमॉस्फेयर को जानने के बारे में भेजे जाने लगे थे। वर्ष है 2000। मार्स को अब तक, अ, ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान, यानी कि 1900 से लेके 1999 तक ऐसा माना जाने लगा था कि यह ड्राई प्लानेट है, पर ये सब चीज़ें चेंज हुई जब 2001 में gamma spectrometer on the board the Mars Odyssey spacecraft, कौन सा मार्स का ओडेसी स्पेसक्राफ्ट ने डिटेक्ट किया हाइड्रोजन सिग्नेचर। इससे पता चलता है कि presence of water ice Mars में है। पहले तो सभी लोगों को ट्वेंटी सेंचुरी तक ये लगता था मार्स एक ड्राई प्लेनेट है। ओके, उसके बाद बहुत सारे मिशन देखने को मिले। मार्स में ही क्यों? Mars is the only planet that human can visit और इनहेबिट इन लॉन्ग टर्म। विजिट कर सकते हैं और लंबे समय तक वहाँ रह सकते हैं। Mars is a planet where life may have evolve in the past. ऐसा नहीं है कि यार फ्यूचर में हम लाइफ बनाने की बात कर रहे हैं, पहले भी यहाँ पर लाइफ इवॉल्व हो चुकी है। Why is Perseverance rover significant? अभी हमने कहा परसिवरेंस जो रोवर है, अ, मार्स की सरफेस को टच कर चुका है, तो इसके, अ, सिग्निफिकेंट एडवांटेज क्या है यार, ये हमारे लिए फ़ायदा कैसे करेगा। यहाँ पर ये दो चीज़ों को एड्रेस कर रहा है। सबसे पहले तो यार वो जानना चाह रहा है कि यस लाइफ कैसे इवॉल्व करेगी, दूसरा ह्यूमन मिशन मार्स में कैसे जाएगा। It is not just another rover mission but the most advanced है, नासा ने भेजा है, एक्सपेंसिव तो रहेगा ही, and most sophisticated mobile laboratory sent to Mars.
The result of experiment on Perseverance will like define the next couple of decades of Mars exploration. It will determine the course of search for life and future manned mission to Mars. किस तरह से, अ, मार्स में लाइफ इवॉल्व हो सकती है और फर्दर हम ह्यूमन को कैसे भेज सकते हैं। इसमें परसिवरेंस रोवर में ऑक्सीजन बनाने की भी बात की जा रही है। एक टेक्नोलॉजी है जिसमें मार्स में हम मार्स में प्रेजेंट रॉ मटेरियल के हेल्प से हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन बनाएंगे। आप कहोगे ऐसे कैसे? परसिवरेंस में एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है मॉक्सी, एम ऑक्सी भी कह सकते हो या मॉक्सी भी कह सकते हो। इसका नाम है Mars oxygen in situ resources utilisation experiment. मतलब मार्स में जो अवेलेबल रॉ मटेरियल है ना, उसकी हेल्प से वहाँ ऑक्सीजन बनाएंगे। आप कहोगे वो कैसे? This will use 300 watt of power, 300 watt की वो पावर लेगा और 10 ग्राम तक का ऑक्सीजन हमें बना के देगा यूजिंग वहीं के सी ओ टू से। ओके, तो I think ये आपको हल्का हल्का समझ में आ गया होगा कि यार परसिवरेंस रोवर क्या करता है, मार्स में टच हुआ, लाइफ को है, ह्यूमन हम कैसे भेजेंगे, ये ऑक्सीजन कैसे बनाएगा, ये भी थोड़ा थोड़ा आपने समझ लिया होगा। ठीक है, अब धीरे धीरे इसकी और ज़्यादा डिटेल आती रहेंगी, ये सैंपल भी कलेक्ट करके वापस आएगा और इसके बाद धीरे धीरे हम चीज़ें करेंगे, बट इनिशियल में तो आपको इतना ही जानने की ज़रूरत थी। Now next है मेंस से related news. National capital region की स्पेसिफिक बातें हैं कि crime reduced by 16% from 2019। Uh, crime थोड़ा सा कम हुआ है कैपिटल में, बट रॉबरी और स्नैचिंग के केसेस तो बढ़े हुए हैं कि यार चेन चुराना, ये सब चुराना। और हीनियस क्राइम्स जैसे मर्डर, अटेम्प्ट टू मर्डर हैं, ये भी कुछ डिक्रीज हुए हैं। वीमेन, क्राइम अगेंस्ट वीमेन भी कम हुए हैं, हमें ये देखने को मिला है। और इसके, अ, सक्सेसफुल नतीजे इसलिए भी हैं कि सीसीटीवी बहुत ज़्यादा, अ, लगाए गए हैं। लिटरेसी, अ, जो सेक्सुअल, अ, अ, रिलेटेड अवेयरनेस है वो फैलाई जा रही है, अ, नेशनल कैपिटल रीजन में। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है, अब ये मेंस से रिलेटेड था जो ऊपर हमने एग्जाम्पल पढ़ लिया, उतना ज़्यादा प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट नहीं था। Now next है new tourist point to be identified at Sambhar lake. Sambhar lake एक सॉल्ट लेक है, world famous Sambhar salt lake है, जयपुर में सिचुएटेड है। अब इसको जानेंगे। यहाँ पर अभी टूरिस्ट तो आते रहते हैं, उसके साथ साथ कारवां पार्क, बाईसाइकिल ट्रक, गार्डन ये सब देखने को मिलते हैं। और बर्ड्स को भी प्रोटेक्शन देने की बात कर रहे हैं क्योंकि मास डेथ देखने को मिली बर्ड्स की 2019 में एवियन बोटुलिज्म के कारण। अब एवियन बोटुलिज्म क्या होता है, सांभर लेक क्यों इससे रिलेटेड है, वो देखेंगे। सॉल्ट लेक है तो यहाँ पर इलीगल तरीके से सॉल्ट, नमक भी बनाया जा रहा था, उसको रोकने की अभी कोशिश की जा रही है और लैंड को कब्जा कर रहे थे उसको भी रोकने की कोशिश की जा रही थी। इस पूरे न्यूज़ से हमारे काम का क्या है, हमारे काम का एक तो यार सांभर लेक है कि यार सांभर लेक के बारे में जानो आप। दूसरा ये है कि यार 2019 में अगर मास डेथ हुई है तो किस वजह से हुई है, एवियन बोटुलिज्म की वजह से हुई है। तो इन दोनों को हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये न्यूज़ हो जाती है।
नाउ सबसे पहले नोट्स में सांभर लेक जान लेते हैं। Topic prelims only. Recently Sambhar lake witness death of many birds due to avian botulism. Sambhar lake एक लेक है जो कि सॉल्ट लेक है, इंडिया का largest inland salt water body है जो कि राजस्थान में लोकेटेड है। राजस्थान के किसमें? जयपुर में। इसको सखमबारी झील भी कहते हैं। इंडिया की लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक है जो कि बाउल शेप्ड है, गंगा रिवर बेसिन का पार्ट नहीं है और ये एक सेपरेट लैंडलॉक्ड रिवर बेसिन है। इसके साइड में अगर आप देखोगे अरावली हिल्स देखने को मिलेगी। ये एक रमसार साइट है because the wetland is a key wintering area for tens of thousands of flamingos और दूसरी बर्ड यहाँ पर आती रहती हैं। बट यहाँ पर specialised algae and bacteria growing in the lake providing striking water colours and support the lake ecology, sustain the migrating water flow. यहाँ पर एक स्पेशलाइज्ड एल्गी है, बैक्टीरिया है जो यहाँ पर इन्वायरमेंट या इकोसिस्टम को सर्वाइव करने में मदद करता है। The wildlife in the nearby forest includes nilgai movely freely along the deer and foxes. It is the source of most Rajasthan salt production का सबसे बड़ा सोर्स यही है। Sambhar has been designated as Ramsar site, recognised wetland of international importance because the wetland, ये मैंने आपको बता दिया था। ये सांभर लेक मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि एक ये रमसार साइट है। रमसार साइट और रमसार कन्वेंशन या रामसर कन्वेंशन या रमसार कन्वेंशन, ये हमेशा पूछा जाता है UPSC प्रीलिम्स में। आपको ये बताना है जो रामसर साइट है या सिटी है वो कौन से देश में आती है, कंट्री में। मैं आपको आ, हिंट दूंगा वेस्ट एशिया, ठीक है, वेस्ट एशिया का है। और यहाँ से हम आ, जो अपने ऑयल की पूर्ति भी करते हैं। चलिए, ये तो आपके लिए कमेंट बॉक्स में सभी लोगों को आंसर देना है। नाउ यहाँ पर 2019 में मास बर्ड्स की डेथ हुई तो किस वजह से हुई? एवियन बोटुलिज्म। ये है क्या? ये एक न्यूरोमस्कुलर इलनेस है जो कि बोटुलिज्म है, that is produced by bacteria के द्वारा होता है। The bacteria is commonly found in the soil, river, sea water में पाया जाता है। ये ह्यूमंस और एनिमल्स दोनों को इम्पैक्ट करता है। बैक्टीरिया को एनारोबिक कंडीशन चाहिए होती है and do not grow in the acidic condition, ठीक है, मतलब वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं होनी चाहिए। It affect the nervous system of the bird, paralysis हो जाता है लेग्स में, विंग्स में, फिर वो बर्ड्स क्या हो जाती हैं, गिर जाती हैं अचानक से, उड़ते उड़ते गिर जाएंगी, ठीक है। एवियन बॉटुलिज्म में ऐसा होता है और अचानक से यहाँ पर मारे जाते हैं। और ये बैक्टीरिया रिवर्स में होता है, तो सॉल्ट सांभर लेक में तो ये हमेशा पाया जाता है ये बैक्टीरिया, और इस वजह से पैरालिसिस हो जाता है उनकी टांगों में और वो गिर जाती हैं और मर जाती हैं, ठीक है। तो एवियन बॉटुलिज्म की वजह से हुआ था। Now next जो एडिटोरियल है वो है डिफेमेशन केस के, के साथ। ओके, डिफेमेशन केस किसके बेसिस पे है?
एक नाम सुना होगा आपने, एक एमपी का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं राज्यसभा में, एमजी अकबर। एमजी अकबर पहले जर्नलिस्ट हुआ करते थे, फिर पॉलिटिशियन, और ministry of state of external affair में भी उनका दबदबा था, अ, 2018 तक रहे थे। और पीएम मोदी के, अ, 2016 में जो काउंसिल थी पीएम मोदी की, यूनियन काउंसिल में भी वो मिनिस्टर रहे, ठीक है, तो मतलब बहुत बड़े नेता हैं। ओके, एक जर्नलिस्ट हैं प्रिया रमानी, उन्होंने, अ, इन पे ये केस लगाया था कि सेक्सुअल हरेसमेंट हुआ है इनके साथ, और ये कोर्ट में मामला चला था, बट कोर्ट ने थो-, डिनाई कर दिया। अब उसके बाद क्या हुआ, एमजी अकबर ने इन पे डिफेमेशन का केस लगाया। किन पे? प्रिया रमानी, जो कि एक जर्नलिस्ट हैं, बड़ी जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट ने इसको भी डिनाई कर दिया, जो कि एक अच्छी बात है। सपोज कोर्ट अगर कन्विक्ट करार देता प्रिया रमानी को, तो बहुत सारी जो महिलाएँ हैं वो फिर आगे बढ़ती नहीं, जो भी सेक्सुअल हरेसमेंट उनके साथ हुआ है। तो ये आर्टिकल उसी से रिलेटेड है, ये वाला आर्टिकल और जो हमारा ये आर्टिकल है, ठीक है, a verdict that has ended a long silence. तो पूरे आर्टिकल में यहीं पर बताया गया है, इस पूरे आर्टिकल में स्टोरी बताई है। पहले मैं स्टोरी बता देता हूँ। स्टोरी होती है उन्नीस सौ तिरानवे से शुरू। सेक्सुअल हरेसमेंट का टर्म उसमें नया-नया देखने को मिलता है, उतना ज़्यादा, अ, बहुत सारी महिलाएँ आती नहीं थी सामने। मिस्टर रमानी, मिस रमानी जो है, प्रिया रमानी, उस समय 23 साल की थी, अ, जॉब मांगने जाती थी, इंटरव्यू करती थी लोगों का, और उसमें 43 year old year celebrity editor, अ, उनको बुलाते हैं। और ये इंटरव्यू ऐसा नहीं होता कि पब्लिक में होता है, ये एक रूम में होता है, ठीक है। तो ये पूरी स्टोरी यहाँ पर पूरे एडिटोरियल में दिया गया है, जहाँ पर सेक्सुअल हरेसमेंट की बात प्रिया रमानी करती हैं। ओके, अब इसके बाद होता क्या है, ये पूरी केस चले जाती हैं, एमजी अकबर पर ये चीज़ें होती हैं। अब क्या होता है, एमजी अकबर क्या कहते हैं, कोई सबूत ना मिलने के कारण एमजी अकबर पर फ्री हो जाते हैं इस चार्ज से। नाउ अब एमजी अकबर ये कहते हैं कि यार मुझ पर मेरी रेपुटेशन ख़राब हुई, मेरी सोशल लाइफ ख़राब हुई, तो यहाँ पर वही चीज़ें इन्होंने बताई है। ओके, तो इस पर अब डिफेम करने की बात प्रिया रमानी में इन्होंने चार्ज लगाया कि यार क्रिमिनल डिफे-, डिफेमेशन, अ, इस, अ, जर्नलिस्ट पर लगना चाहिए, प्रिया रमानी पे। अब कोर्ट उसको डिनाई कर देता है। सपोज मे बी यहाँ पर एडिटर ये कहता है कि अगर कोर्ट कन्विक्ट करार दे देता प्रिया रमानी को, तो बहुत सारी जो महिलाएं जिनके साथ सेक्सुअल हरेसमेंट होता आया हुआ है या होता जाएगा, वो कभी इनकरेज नहीं होंगी कि ये रिपोर्ट करने के लिए, जो कि एक अच्छा डिसीजन हम कह सकते हैं। Okay, the acquittal of Priya Ramani, a journalist, on a complaint of criminal defamation by former union home minister, union minister M J Akbar has come as a vindication to a long line of women who have not been taken seriously earlier than when they have alleged sexual harassment, जो कि एक अच्छी बात यहाँ पर हमें देखने को मिली है। मिस रमानी अपने को, अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए सेक्शन 499 कहती है।
कि जहाँ पर एक गुड फेथ से, गुड फेथ से किसी को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है वो डिफेमेशन में नहीं आएगा। सेक्शन 499 में ऐसा लिखा रहता है। गुड फेथ का मतलब क्या होता है यार, जैसे सपोज किसी एक एक्स पर्सन का आ, सड़क में एक्सीडेंट हो जाता है, पहले क्या था, पहले ये था कि आप अगर किसी को हॉस्पिटल ले जाएंगे तो आपसे पुलिस पूछताछ करेगी, बट आप गुड फेथ से वो काम कर रहे हो, हॉस्पिटल ले जा रहे हैं तो आपसे पुलिस पूछताछ अब नहीं करेगी, उसी को कहते हैं गुड फेथ, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन 499 में यही है कि डिफेमेशन तब तक नहीं लगेगा अगर आप गुड फेथ के बेसिस पे ये आ, किसी पे एक्यूजिशन लगा रहे हैं तो। ओके, तो यहाँ पर ये वाला आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल पूरा यहाँ पर यही है, ठीक है। जो चीज़ मैंने बोली पूरा इतना स्टोरी सुनाई, इन लोगों ने पूरा ये आर्टिकल को घुमा फिरा के ऐसा लिखा गया है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि बहुत सारी वीमेंस अब आगे निकल के आएंगी, वीमेन एम्पावरमेंट यहाँ पर ऐसे जो वर्डिक्स से होता है। Okay, the time may have come to decriminalise the defamation so that those who suffer in injury to their reputation are left only with civil remedy. उनको सिविल रेमेडी मिलनी चाहिए बस, ठीक है, क्रिमिनल रेमेडी नहीं। Now next article आता है too many IITs unrealistic expectation. Article यहाँ से स्टार्ट होता है कि हमारे भारत में आईआईटी हैं, क्राउन ज्वेल्स ऑफ इंडिया के हायर एजुकेशन में, और क्वालिटी एजुकेशन मिलती है। यहाँ के जो ग्रेजुएट पास होते हैं ऑफकोर्स उनकी जो कैरियर होता है वो बिल्कुल ही अच्छा रहता है। They are among the few Indian higher education institution जो बहुत ग्लोबल रैंकिंग में भी अच्छा करते हैं। बट हाल में ही यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने ये बोला हम कुछ आईआईटी को परमिट देंगे कि आप क्या कर सकते हो, अपनी ब्रांच जो है फॉरेन अब्रॉड में कैंपस लगा सकते हो। अब यहाँ पर सिंपल सी बात है यार, यहाँ पर बहुत सारे आईआईटी अभी मैं बताऊंगा ऐसा क्यों इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, इसलिए इसको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। अभी यहाँ से हम पढ़ेंगे यूजीसी के बारे में, ठीक है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के बारे में। इन्होंने ये बोला कि यार कुछ जो आईआईटी हैं अपने कैंपस जो है सेटअप कर सकते हैं अब्रॉड। अब अब्रॉड में अगर कैंपस सेटअप करना है तो आप सबको पता है कितने फंड की ज़रूरत होती है, कितना पैसा लगाने की बात होती है। इसके बदले आप क्या कर सकते हैं, भारत में ही जो नए नए आईआईटी खुले हैं उनको आपको स्ट्रेंथन करना है। ऐसा क्यों? आप कहेंगे यार स्ट्रेंथन है, मैं कहूँगा नहीं है। ऐसा कैसे? 1950 से 1960s के बीच में ओरिजिनली फाइव आईआईटी स्टेब्लिश हुए थे फॉरेन कोलैबोरेशन के। IIT Bombay Soviet Union, IIT Madras Germany, IIT Kanpur United States की मदद से, आईआईटी दिल्ली यूनाइटेड किंगडम की वजह से। करंटली भारत में हमारे तेईस तेईस आईआईटी हैं, ठीक है, कितने हैं? तेईस आईआईटी अभी हमारे करंटली हैं। नाउ अब आईआईटी दिल्ली जो है 1961 में हमें देखने को मिला, ओपन हुआ। उसके बाद नेक्स्ट जो आईआईटी खुलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा। इन आईआईटी को फंड करती है हमारी केंद्र सरकार, central government, even state government भी इस प्रीमाइसेस का फ़ायदा उठाती है। ओके, नाउ अगर आप देखेंगे कि जो डाटा अवेलेबल है आईआईटी के लिए, उस पर जो पुराने आईआईटी हैं उसमें दस हज़ार तक स्टूडेंट हैं, बट जो नए आईआईटी हैं उस पर अगर आप देखोगे तो जो स्टूडेंट हैं सिर्फ 400 तक भी आपको देखने को मिलेंगे। जहाँ पर फैकल्टी कहीं पर 1000 है तो कहीं पर सिर्फ 100 फैकल्टी हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल आईआईटी धनबाद है जिसने 781 इंस्ट्रक्टर हायर करने की बात की थी, बट अभी सिर्फ 300 इंस्ट्रक्टर हैं। नाउ दूसरा क्या है, आईआईटी बॉम्बे के स्टूडेंट जो एनरोलमेंट है वो सिर्फ 58% तक देखने को मिला 2019-2020 में। करीबन करीबन आईआईटी में देखो 7 लाख स्टूडेंट हर साल देते हैं और केवल 16,000 सीटें होती हैं 23 आईआईटी के लिए। पर कहने का मतलब यही है यार, पूरे जो आईआईटी हैं, जो नए आईआईटी हैं वहाँ पर फैकल्टी की कमी है, एनरोलमेंट रेशियो कम है। जो पुराने आईआईटी भी हैं वहाँ पर भी पोस्ट ग्रेजुएट का एनरोलमेंट डिक्लाइन हो रहा है। इवन जो हमारे आईआईटी हैं अभी आ, वहाँ पर फैकल्टी को उतना ज़्यादा अच्छा, जैसे बहुत ज़्यादा जो फैक्ट्रीज़ होती हैं वहाँ पर अगर कोई हमारे टीचर चले जाते हैं वहाँ पर काम करने तो उनको फैसिलिटीज़ अच्छी मिलती हैं, सैलरी अच्छी मिलती है। अगर वो सेम आईआईटी के किसी कॉलेज में पढ़ाएँ तो किस चीज़ की ज़रूरत है फिर? हमें ज़रूरत है स्टेम की, science, technology, engineering and mathematics institute, इन सब की ज़रूरत है एडवांसमेंट की। Some of the newly established institute can be renamed and provided with sufficient resources to produce high quality graduates and good search. तो यहाँ पर यही बात की जा रही है कि आप अब्रॉड कैंपस ना लगाएं, बल्कि आप क्या करें, अपने ही जो न्यूली आईआईटीज़ हैं उनको प्रमोट करें। ओके, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट था यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, तो इसको पढ़ लेते हैं। Now university grant commission, university grant commission एक स्टैच्यूटरी बॉडी है। 1956 स्टैच्यूटरी बॉडी का मतलब लोकसभा और राज्यसभा में बिल गया होगा, फिर पास हो गए, प्रेसिडेंट के साइन हुए होंगे, तब ये बॉडी बनी होगी। नाउ इसका मेन मकसद क्या है, हायर एजुकेशन को प्रमोट करना। बट क्या आज़ादी से पहले भी हमारे पास यूजीसी थी? यस, मैं कहूँगा थी। यूजीसी 1946 में बनी थी। उस समय ये तीन सेंट्रल यूनिवर्सिटी को सुपरवाइज करती थी, अलीगढ़, बनारस और दिल्ली को। 1947 में एक कमेटी बनाने की बात की गई। आज़ादी के बाद यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन सेटअप किया गया 1948 में, और चेयरमैनशिप थी सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। उन्होंने रिकमेंड किया कि यार हमें जैसा यूनाइटेड किंगडम में यूजीसी है हायर एजुकेशन के लिए, वैसे ही भारत में भी बननी चाहिए। तो यस, उनकी रिकमेंडेशन मानी गई। यूजीसी 1956 में इस्टेब्लिश की गई एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, जैसा मैंने अभी बताया। तो इसका मेन काम क्या था, हायर एजुकेशन को प्रमोट करना। जैसे बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी जो होंगी उनको रिकॉग्निशन देना, कितनी ग्रांट मिलनी चाहिए। अभी तो आईआईटी फॉरेन कैंपस भी अब्रॉड में डाल सकती है, ऐसा यूजीसी ने बोला है, ठीक है। तो सोच लो यूजीसी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now next है, मिस्टर मोदी ने लॉन्च किया बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट केरला में, जिसमें कि 2000 मेगावाट का Pugalur Thrissur high voltage direct current HVDC power transmission corridor है, 50 मेगावाट का सोलर पार्क है कासारगोड में, स्मार्ट सिटी भी बनाई जा रही हैं और वाटर सप्लाई अमृत मिशन के अंदर। कर्नाटका में दो पेजेज हटा दिए क्लास सिक्स के टेक्स्ट बुक से, जहां पर एनिमल सेक्रीफाइस की देने की बात की गई ड्यूरिंग रिचुअल्स। जो रिचुअल्स किए जाते हैं वहां पर एनिमल सेक्रीफाइस किया जाता है और अभी भी बहुत जगह ऐसी हैं, उत्तराखंड, ठीक है, जिस राज्य में मैं हूँ उस राज्य में भी बहुत सारे एनिमल सेक्रीफाइस किए जाते हैं ड्यूरिंग द रिचुअल्स, जैसे रक्षाबंधन के दिन, ठीक है, ऐसी जगह होती हैं। अगर आप सर्च करेंगे अठवार बोलते हैं, जिसमें देखो एक मैं बताता हूँ, उत्तराखंड में जिला है चंपावत, चंपावत से कुछ साठ से सत्तर किलोमीटर दूर है आपका एक जगह पड़ती है देवीधुरा। देवीधुरा में रक्षाबंधन के दिन एक त्यौहार होता है अठवार। अठवार में क्या करते हैं, आठ आठ जो भैंसें होती हैं, ठीक है, आठ जो भैंसें होती हैं प्लस बहुत ज़्यादा बकरियां होती हैं, वो हर एक फैमिली से जाती हैं। तो सोचो कितने नंबर पे, और भैंसों को ऐसे ही काट दिया जाता है, ठीक है। हालांकि अभी कुछ कुछ रोक लगाई जा रही है इसको, बहुत सारे लोग पहले किया करते थे, अब कम हो रहा है ये सब चीज़ें। अब यहाँ पर क्या है, कर्नाटका में दो पेजेज हटा दिए गए जहाँ पर एनिमल सेक्रीफाइस की बात की जा रही थी। बट मेरे ओपिनियन में आपको पास्ट में, अभी तो वो सेक्रीफाइस कम कर दिए गए हैं, मेरे ओपिनियन में पास्ट की चीज़ें पढ़ाई जानी चाहिए, क्योंकि लोगों के मन में, जो छोटे बच्चे हैं उनके मन में इनकलकेट ये होनी चाहिए कि हाँ ये बुरी प्रथाएँ थी जिनको रोकने में पहले थी वो फिर रोकी गई और अभी नहीं है। क्योंकि अगर बच्चे को पता ही नहीं चलेगा कि हाँ एनिमल सेक्रीफाइस जैसी भी कोई चीज़ होती थी पास्ट में, और वो सडन से अभी देखेगा भी वो बच्चा, ठीक है, बट उसके माइंड में ये इनकलकेट करने की ज़रूरत थी कि हाँ ये बुरी प्रथाएं थी, इसको रोका जा रहा है। ओके, तो ये चीज़ें होनी चाहिए, रेदर देन आप इसको रिफ़र ना करें, बल्कि ये बताएं कि एनिमल सेक्रीफाइस होता रहा है और इसके नीचे दो लाइन ऐड कर दें कि हाँ ये बुरी प्रथाएं हैं और इसको रोकना चाहिए। ओके, ताकि बच्चे को पूरी अवेयरनेस हो। जैसे एक एग्जाम्पल है, एनिमल सेक्रीफाइस अभी भी होते हैं, वैसे ही देखिए सेक्स एजुकेशन बहुत कम लोग इसके बारे में बात करते हैं, बच्चों को सेक्स एजुकेशन बताया जाना चाहिए रेदर देन उनको बताया ही नहीं जाएगा। तो ये वही बात होगी कि क्लास सिक्स्थ की बुक से रिचुअल में एनिमल सेक्रीफाइस होते हैं, पेज ही हटा दिए गए, रेदर देन आप उनको बताओ बच्चों को, ठीक है। तो यही एक एग्जाम्पल है, ये मैंने नाथुला पास वाला तो आपको बता दिया है। ओके, उसके बाद कल मैंने ईडी पढ़ाया था आपको, आपके लिए एक क्वेश्चन है, ईडी आज बॉडी आई है, ईडी के लिए आपके लिए ये क्वेश्चन है कि कब इसका नाम इन्फोर्समेंट यूनिट से इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट पड़ा। ओके, तो कहीं भी इकोनॉमिक क्राइम्स लैंड स्कैम होगा तो ई की ईडी देखेगी। 2009 में श्रीलंका में बहुत ज़्यादा सिविल वॉर चलता है, वहाँ के जो तमिल्स होते हैं वहाँ पर देखते हैं, तमिल्स को मारा भी जाता है, बहुत सारे लोग मिसिंग भी हो जाते हैं। तो अभी नॉर्दर्न जो तमिल्स हैं, नॉर्दर्न तमिल्स हैं, देखो क्या है नॉर्दर्न तमिल्स कैसे हैं श्रीलंका में। जब भारत यहाँ था, ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था, तो यहाँ पर तमिल्स को लेके ईस्ट इंडिया कंपनी जाती है और यहाँ पर ले जाती है अपने काम के लिए, फ़ायदे के लिए। तमिल्स को वो पढ़ाती है, लिखाती है, अच्छे अच्छे पोस्ट में जाती है। आज़ाद होने के बाद श्रीलंका की जो मेजर कम्युनिटी है, सिन्हलाज जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी है, वो बोलती है कि यार माइनॉरिटी कम्युनिटी के बड़े बड़े पोस्ट में सिर्फ तमिल्स हैं, तो सिविल वॉर शुरू हो जाता है और लोगों को मारना शुरू कर दिया जाता है। तब से बहुत सारे लोग मिसिंग हैं और अभी भी बहुत सारे लोग रिपोर्ट हैं, उनके लिए ये प्रोटेस्ट करते रहते हैं, ब्लैक फ्लैग उठाते रहते हैं। और ये चीज़ें अभी तक बहुत सारे सेशन हो चुके हैं United Nation Human Right Council Geneva के लिए, ठीक है। तो ये बोला जा रहा है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहिए और जहाँ भी ह्यूमन राइट हो रहे हैं उसको रोकना चाहिए, ठीक है। हमने ये भी कर लिया। तो आज की लास्ट न्यूज़ हमारी कौन सी रहेगी, United Nation Human Right Council की। ये अभी भी पहले भी न्यूज़ में रहा था। Pakistan is currently serving the United Nation Human Right Council since twenty first January twenty eight, उसको रीइलेक्ट हुआ और 2021 तक अभी हमें देखने को मिलेगा, 2021 से कमेंस करेगा अपना, ठीक है। 15 कंट्रीज इलेक्ट हुई जिसमें कि पाकिस्तान भी है, नेपाल भी है, चाइना भी, एशिया पैसिफिक रीजन से। 2006 में बनी थी, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड है। प्रमोट करता है ह्यूमन राइट, मानव अधिकार को रोकना। सैंतालीस मेंबर्स हैं। Membership to become a member country को रिसीव होने चाहिए 96 वोट आउट ऑफ 191। रेजोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा पास करती है। 5 रीजनल ग्रुप मेंबर्स हैं जहां पर से अलग अलग जगह से लोग मेंबर्स आते हैं। यूएनएचआरसी रेगुलर सेशन होते हैं एक साल में 3 बार, मार्च, जून और सितंबर में। देखो रेगुलर सेशन कराने का मतलब यही था, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा है, in the nearly 12 years since her husband surrendered to Sri Lankan army, वो गायब है, has seen many sessions of United Nation. बहुत सारे सेशन हुए, एक साल में कितने सेशन होते हैं फिर 3 सेशन होते हैं, ठीक है, जहां पर ये मुद्दे उठाए जाते हैं। ओके नाउ चलिए आज की इस वीडियो में हमने कंप्लीट नोट्स भी डिस्कस कर लिए, बहुत सारी चीज़ें भी डिस्कस कर ली। आज हमारे सामने रखा हुआ है ग्लोब, तो एंड कोड रखेंगे ग्लोब, बाकी आंसर राइटिंग आपको मिल जाएगी फ्री ग्रुप में और पेड ग्रुप वालों को तो सोर्सेज भी मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। बाकी जिसको ज्वाइन करना है ईयरली प्लान 7505134891, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ईयरली प्लान ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.